हेलो फ्रेंट्स मेरा नाम है अभी देखेया और वेलकम टू टेक्सूर अगर आप अपने किसी भी सैमसंग के फोन में वायरलेस पावर शेरिंग आन करना चाहते हैं तो कैसे आन करें यहां पर मैं आपको बताऊंगा वीडियो के आन से देखते रहिए तो बहुत ही सिंपल त वायरलस लिखेंगे तो यहां पर आपको एक option दिख जाएगा wireless power sharing इस पे click कर ले तो यहां पर यह option दिख जाएगा wireless power sharing का तो यहां पर इसे मैं आर्ण कर देता हूँ देखिसे आ अर्ण नहीं हो रहा है क्योंकि मेरा फोन अभी charging में लगा हुआ हूं यानि मेरा फोन चार्ज हो रहा है ठीक है, इस वजे से यह on नहीं हो रहा है, अगर आपका फोन charging में लगा होगा, तो यह on नहीं होगा, आप charging से छापँ इसके बाद आप इसे on कीजिए और आप अपने फोन की charging किसी और फोन में transfer करना चाहते हैं, अपने फोन से किसी और फोन को charge करना चाहते हैं, तो इस तरीके से आप दूसरे फोन को charge कर पाएंगे, तो उम्मीद करते हूं, आप समझ गया होंगे, वीडियो पसंद रहे हो तो व जाते हैं लो कि बाद आप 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 आप